हेलो दोस्तों, हमारे पास क्वेश्चन दिया गया है, एक द्विअंकीय संख्या के अंकों को परस्पर बदलने से प्राप्त संख्या मूल संख्या से तिरसठ कम है। यदि संख्या के अंकों का योग ग्यारह हो तो मूल संख्या क्या है? हम क्या कर लेते हैं दोस्तों, वो संख्या को मान लेते हैं कि संख्या दो अंकी है, दो अंकीय संख्या क्या होगी, एक्स और वाई। कि माना संख्या क्या है, एक्स वाई। इसमें एक्स क्या दहाई का अंक है और वाई क्या है, इकाई का अंक है। इसने ये कहा है कि इनके अंकों का योग क्या है, ग्यारह। ठीक है, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, एक्स प्लस में वाई इक्वल टू ग्यारह। ठीक है, एक इक्वेशन हमारे पास बन गई ये दोस्तों। अब क्या कहा गया है, इनके अंकों का योग पलट दें। तो एक बात ध्यान से देखो दोस्तों, ये ग्यारह है, अगर हम y के स्थान पर एक रखें तो x के स्थान पर क्या रखना पड़ेगा, हमें दस रखना पड़ेगा, क्योंकि इनका योग भी ग्यारह होना चाहिए। ठीक है, तो आइए हम रखते हैं, y के स्थान पर एक रखेंगे तो एक y हो जाएगा, यानी कि y का y रहेगा और प्लस में टेन एक्स हो जाएगा। <clears throat> ये हो गया। अब कह रहा है इनके अंकों का स्थान बदल देने पर संख्या क्या हो जाती है, तिरसठ कम होती है। ठीक है, अंकों का स्थान बदलेंगे तो यहाँ पर x की जगह पर y, y की जगह पर x करेंगे, टेन वाई प्लस में x, तो कम हो जाता है तो माइनस करेंगे, कितना हो जाता है तिरसठ। ठीक है, अब देखो क्या करता है, यहाँ माइनस करेंगे, इसको सोल्व करेंगे, टेन एक्स में से एक एक्स गया, कितना बचा हमारे पास है नाइन एक्स, और इसी तरह y में से टेन वाई गया तो कितना बचा, ये बचा दोस्तों हमारे पास है माइनस के नौ वाई। ठीक है, इक्वल में तिरसठ, यहां से हम नौ कॉमन लेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, x माइनस में y, कितना आएगा तिरसठ, ये तिरसठ आ गया दोस्तों। अब यहाँ से क्या करेंगे, x माइनस वाई का मान निकालेंगे तो नौ से इसको कट करेंगे, नौ एक कम नौ, नौ सत्ते तिरसठ, तो x माइनस वाई क्या आ गया हमारे पास, सात आ गया। ये दोस्तों इक्वेशन नंबर कितनी होगी, दो। अब हम इसको सोल्व करेंगे इक्वेशन एक और दो को, तो इक्वेशन की आई है हमारी एक x प्लस में y इक्वल में ग्यारह, और दूसरी क्या आई x माइनस में y इक्वल टू सात। इक्वेशन एक और इक्वेशन दो से करेंगे तो इनको हम घटाने पर घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा, तो ये कट जाएंगे दोस्तों। ये कितना होगा टू वाई, और ग्यारह में से सात गए तो हमारे पास क्या आएंगे चार।
यहाँ से y का मान निकालेंगे, दो से कट करेंगे, दो एक कम दो, दो दूनी चार, तो y इक्वल टू हमारे पास क्या है दो। ये y का मान हम क्या करेंगे, इक्वेशन एक में रखेंगे, ठीक है। तो y का मान इक्वेशन एक में रखेंगे तो इक्वेशन एक क्या दे रखे हमारे पास, x प्लस में y की जगह पर दो रखेंगे, दो इक्वल में ग्यारह, तो x इधर रह जाएगा, ये दो उस साइड में जाएगा तो कितना आएगा ग्यारह माइनस दो इक्वल टू नौ। तो यहाँ से हमारे पास x का मान आ गया नौ, y का मान था दो, तो हमने इक्वेशन संख्या क्या मानी एक्स वाई। तो सबसे पहले x का मान रखेंगे, x का मान क्या है हमारे पास नौ, तो एक्स वाई मानी थी, तो x का मान आया हमारे पास नौ और y का मान कितना है हमारे पास दो। तो वह संख्या क्या है दोस्तों, बानवे निकल के आई, हमारा राइट आंसर हो जाएगा बानवे। यही क्या दोस्तों हमारा answer, option number B is right. उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके।